हेलो एवरीवन, एक बार फिर से आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है daily current affairs के इस वीडियो में। दोस्तों, आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं कुछ इंपॉर्टेंट current affairs के एमसीक्यूज के बारे में और उन क्वेश्चन से बनने वाले आपके जितने भी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं या इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं उनको भी हम साथ में डिस्कस करते हुए चलेंगे। ठीक है, तो आज दिन है, आज है तारीख आपकी 7 जनवरी। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो और लेते हैं सबसे पहला क्वेश्चन। वीडियो अगर आपको पसंद आता है तो लाइक और शेयर करना बिल्कुल से मत भूलिएगा। ठीक है, पहला क्वेश्चन लेते हैं। हाल ही में किस राज्य में विश्व के सबसे बड़े तैरते हुए सौर ऊर्जा परियोजना का विकास किया जाएगा? ठीक है, यानी कि हाल ही में यह घोषणा की गई कि इस राज्य में विश्व के सबसे बड़े तैरते हुए सौर ऊर्जा परियोजना का विकास किया जाएगा। इस बात को आपको तैरते हुए जो शब्द है इसको आपको याद में रखना है। ठीक है, तो यह राज्य है आपका मध्य प्रदेश, ऑप्शन बी आपका सही होगा। तो इस परियोजना को कहाँ स्थापित किया जाएगा, सबसे पहले तो यही बात है, ठीक है ना। हाँ, तो ज-, इस परियोजना को मध्य प्रदेश के खंडवा जिले में, कौन सा डिस्ट्रिक्ट है, खंडवा जिले में नर्मदा नदी पर बने ओमकारेश्वर बांध पर विकसित किया जाएगा या फिर इस परियोजना का वहां पर लगाया जाएगा इसको। कहां पर? मध्य प्रदेश के खंडवा जिले के नर्मदा नदी पर स्थित ओमकारेश्वर बांध पर। ठीक है, इस परियोजना का वहां पर शुरू किया जाएगा। अब मान लीजिए ऐसे, अ, बांध पर बनी जो परियोजना, डैम पर विकास किया गया इसका, अगर अब फिर डैम में कभी जो वाटर लेवल है कभी ज़्यादा हो जाता है कभी कम हो जाता है, तो इस पर जो स-, सौर पैनल लगे होंगे आपके, ठीक है, बांध पर जो सौर पैनल लगे होंगे वो उसी के हिसाब से अपनी हाइट को क्या करेंगे, एडजस्ट करेंगे। ठीक है, उसी के हिसाब से वो अपना एडजस्ट कर लेंगे। इस परियोजना की 2023 तक पूरी होने की उम्मीद है। कब? वर्ष 2023 तक पूरी होने की उम्मीद है। और जो इसमें खर्च आने वाला है वो 3000 करोड़ का इसका टोटल खर्च आने वाला है, कुल इसकी लागत है इस परियोजना की। तो याद रखना है कौन सा जिला है, कौन सी नदी और कौन सा बांध है। ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है। बात हो रही है मध्य प्रदेश के वर्तमान मुख्यमंत्री कौन है, शिवराज सिंह चौहान। और गवर्नर कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए, बहुत बार हम लोग डिस्कस कर चुके हैं। दूसरा क्वेश्चन लेते हैं, हाल ही में भारत में ब्रिटेन का उच्चायुक्त किसे नियुक्त किया गया है? कहाँ? क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ना है। भारत में ब्रिटेन का उच्चायुक्त किसे नियुक्त किया गया है? तो इनका नाम है अलेक्जेंडर एलिस। क्या नाम है? अलेक्जेंडर एलिस, ऑप्शन ए आपका सही होगा। इन्होंने स्थान लिया है फिलिप बार्टन का। किसका? फिलिप बार्टन का। एक चीज आपका और इस क्वेश्चन से निकलती है, क्या निकलता है? नाम आ रहा है ब्रिटेन का, तो जरूर से याद रखें। कल, हालांकि मैंने कल के वीडियो में आपको बताया भी था कि ब्रिटेन में एक बार फिर से लॉकडाउन कर दिया गया है। क्यों कर दिया गया है? क्योंकि वहां पर कोरोना जो केसेस हैं, एक नए टाइप का कोरोना वायरस पाया गया है जो कि पुराने कोरोना वायरस से 20% ज़्यादा संक्रामक है। ठीक है, तो वहां पर फिर से, अ, कोरोना के केसेस बढ़ रहे थे। ठीक है, तो वहां पर लॉकडाउन कर दिया गया। और ब्रिटेन के जो पीएम हैं, ब्रिटेन के जो पीएम हैं उनको आना था कहाँ? भारत दौरे पर, ठीक है। बोरिस जॉनसन को भारत दौरे पर आना था, या फिर यूँ कहें कि गणतंत्र दिवस पर मुख्य अतिथि के रूप में आना था। तो कल के वीडियो में मैंने कल के जो क्वेश्चन में, ठीक है, एक क्वेश्चन आया था, तो कल मैंने आपको बताया था कि उनका दौरा रद्द हो जाएगा, ठीक है ना, रद्द हो सकता है, और वो आज देखिए आप क्या है, रद्द हो गया है, ठीक है। हाँ, तो अभी अब मुख्य अतिथि कौन होगा, तो अब आपका बदल जाएगा, तो जरूर से याद रखना है, ठीक है ना, इस चीज़ को। हाँ, एक चीज़ और, अब कोरोना की बात हो रही है तो एक दूसरा देश भी है, यूरोपियन देश ही है, ठीक है, उसने भी लॉकडाउन कर दिया अपने देश में। उसका क्या नाम है? चर्म, जर्मनी। क्या नाम है? जर्मनी देश ने भी कोरोना के नए केसेस की वजह से पूरी तरह से लॉकडाउन कर दिया है, ठीक है, याद रखना है, इंपॉर्टेंट है। चलिए आगे बढ़ते हैं, तीसरा क्वेश्चन लेते हैं। हाल ही में जारी एक रिपोर्ट के अनुसार वर्ष 2020 में दुनिया में सबसे ज़्यादा दान किसने किया है? दान यानी कि डोनेशन, डोनेट किसने सबसे ज़्यादा किया है? तो ये है अमेजॉन ई कॉमर्स कंपनी के founder and CEO Jeff Bezos. कौन है? जेफ बेजोस। ऑप्शन सी आपका सही होगा। ये रिपोर्ट किसने जारी की? द, तो ये रिपोर्ट जारी की है the Chronicle of Philanthropy. The Chronicle of Philanthropy के द्वारा ये रिपोर्ट जारी की गई और उसमें बताया गया कि जेफ बेजोस ने वर्ष 2020 में सबसे ज़्यादा डोनेशन की दान किया। कितने दान की, कितनी रुपए किया, कितनी राशि दान की? तो 10 अरब डॉलर की राशि दान की, ठीक है। कितना डोनेशन दिया है 2020 में? 10 अरब डॉलर। अगर आप कन्वर्ट करेंगे रुपए में तो सात सौ बत्तीस दशमलव दो नौ अरब रुपए इसकी टोटल क्या है, कन्वर्ट करेंगे आप डॉलर को अगर रुपए में तो ये आप पूरा ये एक अमाउंट निकलेगा, ठीक है ना। ये बात हो गई नंबर वन की। अब नंबर दो पर सबसे बड़े डोनेटर कौन है, ठीक है, जिन्होंने डोनेशन दी, तो वो हैं फिल नाइट और उनकी पत्नी पेनी। कौन है? शायद बहुत से लोग पहली बार इनका नाम सुन रहे होंगे, फिल नाइट और उनकी पत्नी पेनी। तो मैं आपको बता दूँ, नाइक कंपनी आप जानते हैं, नाइकी, एन आई के ई, ठीक है ना। हाँ, क्या बनाती है? शूज़ वगैरह बनाती है और बहुत सारा वियरेबल्स, ठीक है ना, जो हम पहनते हैं चीज़ों को बनाती है, जैसे कि आपके पैंट है, टी शर्ट्स है, इस तरीके से ये बनाता है। तो नाइकी के ये फाउंडर है, को फाउंडर हैं एंड सीईओ हैं। कौन? फिल नाइट, ठीक है। तो अब आप आसानी से याद रख सकते हैं, इन्होंने डोनेट किया है 90 करोड़ डॉलर और जेफ बेजोस ने 10 अरब डॉलर डोनेट किया है, ठीक है। हाँ, चलिए याद रखिए, वीडियो पसंद आ रहा है तो लाइक और शेयर जरूर से करना। अगर कोई मन में कंफ्यूजन है तो वो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। अगर अभी तक दिसंबर महीने का कंप्लीट current affairs वाला वीडियो नहीं देखा तो जरूर से जा करके देख लें। और दूसरा, एनटीपीसी एग्जाम हो रहे हैं आपके, सेकंड फेज भी जल्दी शुरू होने वाला है, तो उसके एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस की महत्वपूर्ण दिवस एवं थीम की एक वीडियो आ चुकी है, उसको भी जाकर के देख लिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। चलिए लेते हैं चौथा क्वेश्चन।
हाल ही में खेलो इंडिया स्पोर्ट्स स्कूल का शुभारंभ किस राज्य में किया गया? क्या है क्वेश्चन? हाल ही में खेलो इंडिया स्पोर्ट स्कूल का शुभारंभ किस राज्य में किया गया? तो ये राज्य है आपका आसाम। ऑप्शन ए आपका सही होगा। आसाम की राजधानी शिलोंग में इस स्कूल का, स्पोर्ट्स स्कूल का शुभारंभ किया गया। ठीक है, तो इसको डिटेल से समझते हैं। ठीक है, हाँ थोड़ा डिटेल समझते हैं क्योंकि इसमें कंफ्यूजन हो सकता है आपको, तो मैं आपको कंफ्यूजन दूर कर देता हूँ। तो असम में एक स्कूल है, असम राइफल पब्लिक स्कूल। क्या है? असम राइफल पब्लिक स्कूल। और आप सभी जानते हैं कि असम कहाँ है आपका, पूर्वोत्तर भारत का हिस्सा है। तो अब आप सुनिए, इस पूरी लाइन को देखिए ध्यान से। असम राइफल पब्लिक स्कूल पूर्वोत्तर क्षेत्र में खेलो इंडिया योजना के तहत घोषित होने वाला पहला स्पोर्ट्स स्कूल है। I hope आपको लाइन समझ में आ रही होगी क्या क्या, क्या मतलब निकल रहा है इस लाइन का कि असम राइफल पब्लिक स्कूल पूर्वोत्तर क्षेत्र में खेलो इंडिया योजना के तहत घोषित होने वाला पहला स्पोर्ट्स स्कूल है। यानी कि असम राइफल स्कूल को एक तरह के, एक तरीके से डिनोट कर दिया गया है खेलो इंडिया स्पोर्ट्स स्कूल के रूप में, यानी कि अब इसको दूसरा नाम आपका ये भी किया जाएगा। ठीक है ना। ये क्यों है? क्योंकि ये स्पोर्ट्स को प्रोत्साहन दिया जा सके। इस प्रकार के टोटल नौ स्कूलों को मंजूरी दी गई है जो देश भर में खुलेंगे। ठीक है, और पूर्वोत्तर में खुलने वाला आपका ये पहला स्पोर्ट स्कूल है जो कहाँ खुलेगा आपका, असम में खुलेगा। ठीक है, हाँ, अब बात हो रही है खेलो इंडिया स्पोर्ट्स स्कूल की, तो यहीं से एक वर्ड और निकल के आता है, खेलो इंडिया यूथ गेम्स। ठीक है, तो जो आपका 2021 में खेलो इंडिया यूथ गेम्स होगा वो कहाँ होगा, कहाँ पर आयोजित किए जाएँगे? हरियाणा में आपके आयोजित किए जाएँगे। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्या है कि ह-, खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2021 कहाँ आयोजित किए जाएँगे? हरियाणा में आयोजित किए जाएँगे। ठीक है, अब तक टोटल तीन एडिशन, तीन संस्करण ही हुए हैं। ठीक है, चौथा संस्करण आपका हरियाणा में होगा 2021 में, और वर्तमान में खेल मंत्री हैं किरण रिजिजू। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं, पांचवा क्वेश्चन लेते हैं। हाल ही में किस राज्य में एवियन इन्फ्लुएंजा के कारण आपदा घोषित कर दिया गया है? ठीक है ना, इस राज्य ने आपदा घोषित कर दी है। कौन सा? एवियन इन्फ्लुएंजा। यह आपका बर्ड फ्लू के कारण फैल रहा है। ठीक है, कल के वीडियो में भी मैंने आपसे डिस्कस किया था कि किस राज्य में आपका बर्ड फ्लू के केसेस देखने को मिल रहे हैं, वहां पर कौवों की मृत्यु हो रही है, तो वो राजस्थान था। हालांकि अब आप काफ़ी जगहों पर कौवों के मृत होने के, पक्षियों के मरने की खबर आ रही है, जैसे कि आपका राजस्थान है, मध्य प्रदेश है, हिमाचल प्रदेश है, केरल और गुजरात में यहाँ पर क्या है, खतरा बनता जा रहा है, खतरा बढ़ता जा रहा है। ठीक है ना, हाँ, तो बर्ड फ्लू से ही फैलने वाला आपका, बर्ड फ्लू से ही संबंधित है आपका क्या, एवियन इन्फ्लुएंजा। तो आपका किस राज्य ने आपदा घोषित कर दिया है? केरल राज्य ने। ऑप्शन बी आपका सही होगा, इसने आपदा घोषित कर दिया है। ठीक है, हाँ, तो और <clears throat> इन और जैसे कि मैंने आपको राज्य बताया, राजस्थान, एमपी, हिमाचल प्रदेश, केरल और गुजरात, तो इनमें क्या है, खतरा बनता जा रहा है, केसेस बढ़ते जा रहे हैं, याद रखें, ठीक है ना। हाँ, वह बात हो रही केरल की, तो केरल के वर्तमान मुख्यमंत्री हैं पिनरई विजयन और गवर्नर हैं आरिफ मोहम्मद खान, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। छठा, हाल ही में चर्चित दजरूको घाटी का संबंध किस राज्य से है? कौन सी घाटी? दजरूको घाटी का संबंध किस राज्य से है? ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपका, ज्योग्राफी का भी क्वेश्चन बनता है और करंट का भी क्वेश्चन बनता है, ये आपका पूछा जा सकता है। तो ये घाटी आपकी नागालैंड में है, ऑप्शन सी आपका सही होगा। अच्छा, ये घाटी का नाम मैं क्यों ले रहा हूँ, ये चर्चा में क्यों है? क्योंकि यहाँ पर अभी नागालैंड के जंगलों में आग लग गई। तो नागालैंड वो जगह कौन सी है? दजरूको घाटी ही है जहाँ पर इसके जंगलों पर आग लग गई, ठीक है, और इस वजह से ये चर्चा में आ गई आपकी ये घाटी। तो याद रखें, इंपॉर्टेंट है, आपसे पूछा जा सकता है। नागालैंड के वर्तमान में सीएम हैं नेफ्यू रियो और गवर्नर हैं आर एन रवि, ठीक है। बढ़ते हैं सातवें क्वेश्चन की तरफ। सातवां क्वेश्चन है, हाल ही में स्वदेशी खिलौने के विनिर्माण को बढ़ावा देने के लिए किस योजना को लॉन्च किया गया है? क्या कह रहा है, स्वदेशी खिलौनों के विनिर्माण को बढ़ावा देने के लिए किस योजना को लॉन्च किया गया है? तो बाबू ये योजना है टॉय कैथॉन 2021। क्या है? टॉय कैथॉन 2021। क्या है ये योजना, इसका आखिरकार उद्देश्य क्या है? तो उद्देश्य है कि भारतीय मूल प्रणाली पर आधारित अभिनव खिलौनों की अवधारणा करना, यानी कि जो भारतीय मूल प्रणाली पर आधारित जो खिलौने हैं उनको नए सिरे से एक बार फिर से बनाना है, जो बच्चों के लिए सकारात्मक व्यवहार करें और, और अच्छे मूल्य को विकसित करेगा, ठीक है, यानी कि बच्चों के पर्सनालिटी डेवलपमेंट में भी हेल्प करेगा, ठीक है। जैसे कि अभी नई शिक्षा नीति आ रही है, उस पर भी कुछ असर इन खिलौनों पर देखने को मिलेगा और वो खिलौने उसी के आधार पर बनाए जाएंगे, जिससे कि कुछ पॉजिटिव डेवलपमेंट हो सके बच्चों पर, ठीक है, उससे बच्चे कुछ सीख सकें और एक तरीके से गेम का गेम और उससे काफ़ी कुछ शिक्षा भी मिल सके। इसलिए आपका ये इंपॉर्टेंट है टॉयकैथॉन दो हज़ार बीस इक्कीस, सॉरी दो, दो हज़ार इक्कीस, ठीक है। हाँ, और इसके टोटल कितने, तीन वेरिएंट होंगे, टॉयकैथॉन के तीन वेरिएंट होंगे, तीन हिस्सों में इसको बांटा गया है। कौन कौन सा, जूनियर लेवल, सीनियर लेवल और स्टार्टअप लेवल, इसको तीन भागों में बांट दिया गया है, ठीक है, याद रखना है। चलिए आगे बढ़ते हैं। आ, वर्तमान में शिक्षा मंत्री कौन है, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। आठवां क्वेश्चन लेते हैं, हाल ही में महाराष्ट्र में किस जगह का नाम बदलकर संभाजी नगर रखने की मांग की जा रही है? एक बार फिर से ये मांग उठी है कि इस जगह का नाम बदल करके संभाजी नगर रख दिया जाए। कौन सी जगह है जहां पर औरंगजेब का मकबरा है?
किस जिले में है? महाराष्ट्र के किस जिले में? I hope आपको पता चल गया होगा, औरंगाबाद जिले में। ठीक है, औरंगाबाद जिले में औरंगजेब का मकबरा है, तो औरंगाबाद का नाम बदलने की बात चल रही है। ठीक है, ऑप्शन ए आपका सही होगा। क्या बदलने की, क्या नाम रखे जाने की सिफारिश की जा रही है? संभाजी नगर रखे जाने की सिफारिश की जा रही है। इसको लेकर के जो शिवसेना, अभी जो जिसके मुख्यमंत्री हैं उद्धव ठाकरे, ठीक है, जिस दल के, शिवसेना, कांग्रेस और भाजपा में इस बात को लेकर के क्या है, बहस छिड़ गई है। पॉलिटिकल पार्टी है, अपना बहस छिड़ेंगी, ठीक है, हर, हर कोई अपना राजनीतिक हित चाहता है। ठीक है, औरंगाबाद आपके लिए और किसके लिए फेमस है? क्यों? और यहाँ पर अजंता और अलोरा की भी गुफाएं हैं, जो कि एक पर्यटन स्थल है। और जो अजंता और अलोरा की जो गुफाएं हैं वो आपकी यूनेस्को की विश्व विरासत सूची में भी शामिल हैं। ठीक है, यूनेस्को की विश्व विरासत या फिर विश्व धरोहर सूची में भी शामिल है। कब शामिल किया गया था? उन्नीस सौ तिरासी में शामिल किया गया था। तो औरंगाबाद इस पॉइंट ऑफ व्यू से आपका बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। हाँ, तो याद रखें औरंगाबाद कहाँ है आपका? महाराष्ट्र में। और महाराष्ट्र के वर्तमान में सीएम है कौन? उद्धव ठाकरे। और गवर्नर है कौन? भगत सिंह कोश्यारी। चलिए नवा क्वेश्चन लेते हैं, नाइन्थ क्वेश्चन। हाल ही में नेशनल मेट्रोलॉजी कॉन्क्लेव 2020-21 का उद्घाटन 2021 का उद्घा-, आयोजन कहाँ किया गया? क्या कह रहा है क्वेश्चन? नेशनल मेट्रोलॉजी कॉन्क्लेव 2021 का आयोजन कहाँ किया गया? तो इसका आयोजन नई दिल्ली में किया गया। ऑप्शन सी आपका सही है। नेशनल मेट्रोलॉजी कॉन्क्लेव क्या है? तो यह है राष्ट्रीय माप पद्धति सम्मेलन। ठीक है, अगर हिंदी आप इसकी देखेंगे इस शब्द की तो क्या होगी? राष्ट्रीय माप पद्धति सम्मेलन 2021 का आयोजन नई दिल्ली में किया गया। जो इसका आयोजन है वो किसके द्वारा किया गया? तो इसका आयोजन सी एस आई आर, ध्यान से सुनना है, C S I R N P L, C S I R N P L द्वारा नई दिल्ली में किया गया। ठीक है, देखिए सुनिए एक बार फिर से, C S I R N P L का फुल फॉर्म देख लीजिए, council of scientific and industrial research national physical laboratory New Delhi द्वारा अपनी स्थापना के पचहत्तरवें वर्ष के अवसर पर किया गया। यानी कि जो C S I, C S I R N P L है आपका, इसके स्थापना के कितने वर्ष हो गए? पचहत्तर वर्ष हो गए। और इस, इस पचहत्तर वर्ष पूरे होने पर आपका ये आयोजन किया गया। कौन सा? राष्ट्रीय माप पद्धति सम्मेलन। चलिए कंफ्यूजन दूर हुआ, कंफ्यूजन हो रहा है तो कमेंट करिए, आपको कमेंट में ही आपको सारे कंफ्यूजन क्लियर करा दिए जाएंगे। ठीक है, हाँ, I hope confusion हो नहीं हो रहा होगा। जो आपका ये सम्मेलन हुआ तो इस अवसर पर क्या किया गया? कुछ चीजें, एक दो चीजें राष्ट्र को समर्पित भी की गई। क्या समर्पित की गई? एक तो है आपका National atomic time scale, national atomic time scale ये क्या है? तो आप जैसा कि देख रहे हैं टाइम स्केल है, समय पैमाना है। तो इससे क्या हो सकता है? तो यह स्केल भारतीय मानक समय को 2.8, 2.8 नैनो सेकेंड की सटीकता प्रदान करता है। ठीक है, यानी कि इतनी सटीकता से आपका ये समय, समय को मापता है। कौन? नेशनल एटॉमिक टाइम स्केल। ठीक है, एक तो ये राष्ट्र को समर्पित किया गया। दूसरी चीज क्या समर्पित की गई? भारतीय निर्देशक द्रव्य प्रणाली, भारतीय निर्देशक द्रव्य प्रणाली। तो ये दो चीजें राष्ट्र को समर्पित की गई। और सभी जानते हैं भारत की जो समय रेखा है वो कितने डिग्री है? भारत की जो समय रेखा है वो कितने डिग्री से होकर गुजरती है? साढ़े बयासी डिग्री, साढ़े बयासी डिग्री पूर्व से, साढ़े बयासी डिग्री पूर्व से आपकी भारत की समय सीमा रेखा गुजरती है, याद रखें। ठीक है ना। हाँ, कोई भी कंफ्यूजन हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं वीडियो में। <clears throat> तो आज के वीडियो में नौ ही क्वेश्चन थे, ठीक है। अब ले लेते हैं कल के क्वेश्चन का जवाब। मैंने आपसे कल पूछा था कि हाल ही में किस नेता को सबसे लोकप्रिय नेता का दर्जा मिला, तो भारतीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को सबसे लोकप्रिय नेता का दर्जा मिला है। ऑप्शन डी आपका सही होगा, ठीक है। हाँ, चलिए आगे लेते हैं। अब लेते हैं आज का प्रश्न। इसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है। हाल ही में विश्व ब्रेल दिवस कब मनाया गया? चार ऑप्शन है आपके पास, इनमें से जो भी आपको ऑप्शन करेक्ट लगता है आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं। वीडियो आपको कैसा लगा, आपके मन में कोई सवाल है, कोई सुझाव है, तो वो भी आप बिना किसी हेजिटेशन के कमेंट में कमेंट बॉक्स में करके बता सकते हैं। आप हमें सोशल मीडिया हैंडल पर भी फॉलो कर सकते हैं, जैसे कि हमारा Instagram पेज है, फेसबुक पेज है, इन सभी के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे, वहाँ पर जाइए, फॉलो करिए। आप अगर कोई डिस्कस करना चाहते हैं तो बिना किसी हेजिटेशन के डिस्कस करते हैं। और अभी तक, अभी तक बाबू अगर यहाँ तक वीडियो देख लिया है तो आप चैनल को सब्सक्राइब करके ही जाना है, ठीक है। यानी कि अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लें। क्यों कर लें? क्योंकि बाबू ये बिल्कुल फ्री है, आपको कोई भी चार्ज नहीं देना है, ठीक है ना। बिल्कुल से ही आपका ये फ्री है। और नोटिफिकेशन बेल को भी प्रेस कर लें जिससे आप कोई भी वीडियो मिस ना कर सकें। थैंक्स फॉर वॉचिंग, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।